नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। आपके अपने चैनल JYOTI KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर एक नई हेल्दी टेस्टी recipe लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है। प्रोटीन और फाइबर से भरपूर, जो छोटों से लेकर बड़ों तक बहुत पसंद आएगी। सिर्फ एक चम्मच तेल से बनेगी बहुत ही टेस्टी recipe. तो देर किस बात की, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, बनाए बताएँ कैसा बना। आप इसे खाकर पुलाव, खिचड़ी और उपमा, पोहे खाना भूल जाएँगे। नाश्ते तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन इस बार इस डिफरेंट तरीके का नाश्ता ज़रूर बनाकर देखें और मुझे बताएँ। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। चलिए शुरू करते हैं हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनाना। एक कप ये मैंने soyabin लिया है, सुपरमार्केट में आसानी के साथ मिल जाता है। soyabin में बहुत प्रोटीन होता है। अब इसमें गर्म पानी डालेंगे, पाँच मिनट के लिए इसे ढककर रख देंगे, जिससे ये डबल हो जाएँगे, फूल कर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँगे। soyabin डालने से बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनता है, बच्चों को बड़ों को बहुत पसंद आएगा। आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, पर आज मैंने एक चम्मच तेल से बनाया, इसलिए मैंने फ्राई नहीं किया है। ये देखिए अच्छी तरह ये फूल कर डबल हो गए, सॉफ्ट हो गए बिल्कुल। अब इसे निचोड़ देंगे, जिससे ये वाइट वाला पानी निकल जाएगा। इससे निचोड़ना बहुत ज़रूरी है soyabin को। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं soyabin. बच्चों को तो खासकर soyabin बहुत पसंद आते हैं। आप इसकी recipe तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन इस बार ये नाश्ता बनाकर देखें। एक चम्मच तेल डाला और चारों तरफ फिरा देंगे, इसे घुमा देंगे। ये देखिए अब इसमें जीरा, राई, हींग, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च डालेंगे, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, प्याज कटा हुआ, ये सभी डालकर अच्छी तरह भून लेंगे। इसमें वेजिटेबल और डालेंगे, जिससे बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनेगा फ्रेंड। प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होगा। ये देखिए मैंने राई, जीरा, हींग, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च एक बार ज़रूर बनाकर देखें। ये देखिए प्याज बारीक काट के डाल दिए। आपको जो वेजिटेबल पसंद हो वो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें टमाटर डाल देंगे, एक कटा हुआ छोटा वाला डाला है। आजकल टमाटर बहुत महँगे हैं फ्रेंड, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसे पकाने के लिए, जिससे ये सॉफ्ट हो जाएँगे। ओट्स डाले मैंने, पप्पी ओट्स का पैकेट मिलता है सफोला वाला, आप चाहे तो सादे वाले भी डाल सकते हैं। soyabin और ओट्स का नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनता है फ्रेंड, फटाफट से बनता है बिल्कुल। आप कभी-कभी खिचड़ी या पुलाव बनाते हैं तो इसकी जगह आप ये भी बनाकर खा सकते हैं। ओट्स तो बहुत ही विटामिन होते हैं ओट्स में। ये कॉर्न के दाने डाले मैंने, आजकल भुट्टे बहुत आ रहे हैं बाज़ार में।
मटर डाले हैं मैंने फ्रोजन वाले, गाजर कटी हुई। आपके साथ जो भी हो डाल सकते हैं इसमें। वेजिटेबल से हेल्दी नाश्ता बनेगा। लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। एक मैंने एक नई चीज़ डाली, इससे नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। बच्चों को मैगी का स्वाद आएगा उसमें। मैगी मसाला डाला है मैंने। मैगी का मसाला ज़रूर डालकर देखें और स्वाद मुझे ज़रूर बताए कैसा लगा मैगी मसाला डालने से। इसे अच्छी तरह भुनेंगे। अब ये पप्पी वाला ओट्स का पैकेट मिलता है, सफोला वाला, इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह इसे भुनेंगे। ओट्स तो बहुत फ़ायदेमंद होते हैं सेहत के लिए। अब ये मैंने soyabin डाले थे, जो निचोड़ के रखे थे वो डाल देंगे, थोड़ा भून लेंगे। गर्म पानी डालेंगे, नमक डालेंगे, पाँच मिनट के लिए ढक्कन रख के पका लेंगे। अच्छे से खिचड़ी जैसा तैयार हो गया बनकर। आप चाहे तो इसमें मूंग की दाल भी डाल सकते हैं, नमक डाल देंगे। प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें दोस्तों रिश्तेदारों के साथ। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें, जिससे आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे। घंटी का बटन दबाना न भूलें। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में। वाह, कितना बढ़िया कलर आया है, खुशबू भी बहुत बढ़िया हो रही है, आ रही है, पूरे घर में फैल रही है। आप चाहे तो ऐसा भी सर्व कर सकते हैं सूप की तरह। ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाएगा फ्रेंड। ये देखिए, आप ऊपर से हरा धनिया और नींबू का रस डालेंगे तो और भी ज़्यादा विटामिन युक्त हो जाएगा ये। आप मेरी रेसिपी देखते हैं, मुझे पसंद करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे बहुत अच्छा लगता है आप मेरी रेसिपी देखते हैं तो। आप इसी तरह मेरा सहयोग बनाए रखें। और भी रेसिपी नई नई लाती रहूँगी हेल्दी टेस्टी। और मैं कम सामान में ही बताती हूँ रेसिपी, घर के रखे सामान से। और नया नया स्वाद आपको तक पहुँचाने का प्रयास करती हूँ। देखिए कितनी बढ़िया हेल्दी टेस्टी रेसिपी बनी है। बनाइए, बताइए कैसा बना। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और भी रेसिपी मैंने डाली हुई है, देखें। नींबू का रस डालने से और भी दोगुना स्वाद बढ़ जाता है। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे। तो मिलते नई नई हेल्दी टेस्टी रेसिपी के साथ। देखते रहिए JYOTI KITCHEN को। ये देखिए कितना स्वादिष्ट नाश्ता बना है फटाफट से सिर्फ पाँच मिनट में। मिलते नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.